हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम लोग बात करेंगे एसबीआई का एक फंड के बारे में जो कि बहुत अच्छा रिटर्न देता आ रहा है और इस फंड में आप मात्र 20 सालों में बहुत अच्छा रिटर्न पा सकते हैं, या आप कहें तो बहुत ही कम अमाउंट जमा करके बहुत ही शानदार रिटर्न आप यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कौन सा फंड है। थंबनेल पे आपने देख ही लिया होगा, फंड का नाम कॉन्ट्रा है, तो उसके बारे में पूरी डिटेल आपको बताएंगे। उससे पहले अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो आपका एसबीआई का ये फंड है, ये है एसबीआई का कॉन्ट्रा डायरेक्ट प्लान ग्रोथ। अब इसकी क्या-क्या चीजें हैं वो आपको बताते हैं। सबसे पहले इसका रिटर्न देख लीजिए। बहुत पुराना फंड है, तो 20 साल से भी ज्यादा इस फंड को हो चुके हैं। तो 19% का हर साल रिटर्न ये देता आ रहा है और लास्ट के 20 सालों में 21% से ज्यादा का रिटर्न दिया है। लास्ट के 10 साल की बात करें तो इसने लगभग 16.5% का रिटर्न दिया है और लास्ट के 5 सालों में 15% का। लेकिन लास्ट के 3 सालों में देखें तो 40% से भी ज्यादा का रिटर्न दे चुका है। अब इसमें मंथली इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हो तो पाँच सौ रुपये से आप स्टार्ट कर सकते हैं, या वन टाइम इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो 5000 से कर सकते हैं। अब इसके होल्डिंग्स की बात करें तो कॉन्ट्रा फंड है, सारे एक पर एक इस पे आपको होल्डिंग्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि GAIL India limited, ICICI bank limited, reserve bank of India, Equitas small finance bank, HDFC bank, Axis bank और टेक महिंद्रा। इसी तरीके की जबरदस्त फंड जो कंपनी है उनमें इसके द्वारा इन्वेस्ट की जाती है। इस कारण से इसका रिटर्न भी बहुत शानदार आपको देखने को मिल रहा है। फंड साइज की बात करें तो ग्यारह हजार आठ सौ पैंसठ करोड़ का इसका फंड साइज है। अब कैलकुलेशन की बात करें तो 19% पे हम लोग कैलकुलेशन करेंगे और जमा करेंगे एक हजार रुपए। अगर एक हजार रुपये आप हर महीने जमा करते हैं इसमें, तो 5 सालों में जो आपकी राशि टोटल जमा होगी वो 60,000 की होगी और आपको रिटर्न मिलेगा चालीस हजार का। तो चालीस हजार पाँच सौ छह रुपये आपको रिटर्न के तौर पर मिलेगा। टोटल वैल्यू आपके फंड की हो जाएगी एक लाख पाँच सौ छह रुपए की। और थोड़ा आगे बढ़ते हैं, 10 सालों पे देखते हैं। 10 सालों में जो आप जमा करेंगे वो 1,20,000 करेंगे और टोटल जो आपको रिटर्न मिलेगा वो मिलेगा 2,38,000 का और टोटल वैल्यू आपके फंड की 3,58,000 हो जाएगी। यही चीज 15 सालों में 1,80,000 का इन्वेस्टमेंट करेंगे, 8,40,000 आपको रिटर्न मिलेगा और टोटल वैल्यू 10,20,000 की होगी। थोड़ा सा और बढ़ते हैं, 20 साल पे देखते हैं कि ये फंड कितना आपको रिटर्न दे सकता है। 20 साल की बात करें तो आपका जमा राशि 2,40,000 होगा और आपको मिल जाएगा 10 गुना रिटर्न, यानी 24 लाख से भी ज्यादा का। टोटल वैल्यू 27 लाख की हो जाएगी। 25 सालों में 3 लाख का इन्वेस्टमेंट होगा और 67 लाख आपको टोटल रिटर्न मिलेगा। टोटल वैल्यू 70 लाख की हो जाएगी। लेकिन अगर आप 30 साल तक रुकते हैं तो ये फंड आपका इन्वेस्टमेंट जो करवाएगा वो 3,60,000 का करवाएगा और ये 3,60,000 आपको कन्वर्ट करके दे देगा एक लाख बयासी, एक करोड़ बयासी लाख, मतलब 1.8 करोड़ से भी ज्यादा का रिटर्न आपको दे सकता है अगर ये 19% का रिटर्न देता रहा तो। हो सकता है ये 19 से 20 भी हो जाए, 21 भी हो जाए या 22 भी हो जाए। इस स्थिति में आपको और भी कई गुना रिटर्न मिल जाएगा। लेकिन हो सकता है ये 19 ना दे के आपको 18, 17, 16 भी दे दे, उस स्थिति में भी आपको रिटर्न अच्छा ही मिलेगा, कम, इससे थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन एक प्रॉपर रिटर्न आपको जरूर मिलेगा। 1 करोड़ तक की आपकी संभावना है कि मिल जाएगी, क्योंकि इसका जो बैक रिकॉर्ड है उसमें बहुत अच्छा रिटर्न अभी तक दिया गया है। तो उस बेसिस पे SBI का फंड है, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी इन्वेस्ट करने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लें या खुद से सारी चीजों को समझे, उसके बाद इन्वेस्ट करें। मिलते हैं एक नए वीडियो में।